दोस्तों लोग कहते हैं कि सब्जी के अंदर कमाई नहीं होती है, सब्जी के अंदर कुछ बचता ही नहीं, सब्जी बुआई करते हैं तो बराबर हो जाता है। लेकिन दोस्तों मैं आज आपके लिए, ये अगस्त माह चल रहा है, आज आपके लिए एक ऐसी सब्जी लेकर आ रहा हूँ जिसके अंदर खर्चा बिल्कुल नॉर्मल है और जब ये हमारी फसल तैयार होकर मार्केट के अंदर जाएगी तो दोस्तों बहुत शानदार रेट देने वाली है। आज की तारीख में आप देख रहे हैं कि हमने ये पहले अपना फसल लगाई थी, ये पालक की फसल देख रहे हैं दोस्तों, ये पालक की फसल हमने बुआई की थी और ये पालक की फसल की हमारी कटाई शुरू हो गई है। उसके बाद में दोस्तों हमने ये जो आप 5 क्यारी हमारी इधर, ये 5 क्यारी आप देख रहे हैं, ये 5 क्यारी हमने उसके बाद में बुआई की है और ये अब 15 दिन बाद हमारी तैयार होकर चल जाएगी।
तो जो ये पालक की फसल हमारी होती है, आपने देखा होगा कि कम से कम 5 से 6 बार इसकी कटाई आराम से हो जाती है। 5 से 6 बार कटाई होने के बाद में जब भी हम इसकी कटाई करते हैं कि एक बार कटाई करने के बाद में इसमें थोड़ा सा हम यूरिया का छांटा मार देते हैं और उसके बाद में इसके अंदर हम पानी लगा देते हैं। पानी लगाने के बाद में आप देखेंगे कुछ ही दिन के अंदर जो हमारा पालक है वो फिर वापस फूट के और फिर पालक तैयार हो जाएगा। मतलब क्या होता है इसके अंदर कि हम आगे आगे हम काटते रहते हैं, पीछे पीछे पानी डाल के उसके अंदर खाद का छींटा मारते रहते हैं और हमारा पीछे पालक तैयार होता रहता है। तो लगातार जो है हमारी पालक की फसल चलती रहती है। फिर हम जो हमने क्यारियां छोड़ रखी है हम उनके अंदर बो देते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों हम पूरी साल भर पालक की जो फसल है उससे अच्छी खासी इनकम दोस्तों हम पालक से कमा सकते हैं और पूरी साल हमारा पालक जो है खेत के अंदर चलता रहता है।
तो ऐसे में दोस्तों एक पालक की एक ऐसी फसल है, मैं आपको इसके अंदर बता देना चाहता हूं। आप अपने खेत के अंदर 10-10, 15-15 क्यारी दोस्तों आप लगाते रहिए। हम क्या है अब ये हमारी चल रही है, उसके बाद में ये चल जाएगी, उसके बाद में हमने ये बीच में जगह छोड़ रखी है, इसके अंदर हम बुआई कर देंगे। तो पालक के हम पूरी साल जो है रेट बहुत ही शानदार दोस्तों लेते रहते हैं। हम 10 क्यारी बोते हैं और बहुत ही गजब। अब आप अगर आप मार्केट के अंदर जाओगे तो 50 से 60 रुपये किलो हमें दोस्तों थोक के रेट मार्केट के अंदर मिल रहे हैं पालक के। तो आखिर हम कौन सी पालक की वो विधि अपनाएं, कैसे हम खेत का चयन करें, किस प्रकार से खेत की तैयारी करें, कौन सा हम बीज अपना खेत के अंदर बुआई करें, किस प्रकार से हम बीजोपचार करें, आखिर कौन सी वो विधि अपनाएं जिससे कि हमारी फसल तैयार होकर जल्दी हमारी फसल मार्केट के अंदर जाए।
तो इन्हीं सभी जानकारियों के साथ
तो जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं satish kumar, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Bharat ki Shaan Hamare Kisan channel पर। तो जो भी भाई चैनल पर नए हैं, जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों अब अपन वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं अपन खेत चयन की। तो दोस्तों आपको पता है कि अगस्त माह चल रहा है, बरसात का घनघोर बरसात का दौर चल रहा है। तो ऐसे में जो हमारा खेत का सिलेक्शन है दोस्तों वो ऐसा होना चाहिए जिसके अंदर पानी का भराव नहीं होना चाहिए और पर्याप्त मात्रा में उस पानी की जो है निकासी होनी चाहिए। नहीं तो जो पालक वर्गीय जो फसल है दोस्तों वो ऐसी फसल है। जो इसका तना होता है वो बहुत ही कोमल होता है और अगर 24 घंटा भी खेत क्यारियों के अंदर पानी भरा रह गया तो हमारी फसल ख़त्म हो जाएगी, फंगस लग जाएगी, बर्बाद हो जाएगी। तो सबसे पहले हमें ऐसा खेत का चयन करना है बरसात के टाइम के अंदर। उसके बाद में दोस्तों अपन अब आते हैं खेत की तैयारी। तो आपको अपने खेत के अंदर गहरी जुताई करनी है, रोटावेटर से पूरे उसको फसल को काट के और उसको मिला दीजिए उसके अंदर अगर कोई है तो। गहरी जुताई करने के बाद में दोस्तों अब उसके अंदर आप पर एकड़ के हिसाब से देसी खाद डाल दीजिए, क्योंकि देसी खाद हम डालेंगे क्योंकि जो 16 से 17 प्रकार के जो पोषक तत्व डालने से हमारी फसल जो है पीली नहीं होती है और जल्दी ग्रोथ करती है और जल्दी मार्केट के अंदर चली जाती है। तो देसी खाद आप जरूर डालिए। उसके बाद में यदि आपको रासायनिक खाद डालना है तो 30 kg आप DAP ले लीजिए, 20 kg potash और 20 kg आप इसके अंदर मिला दीजिए यूरिया। पूरे खेत के अंदर डालने के बाद में रोटेवेटर घुमा दीजिए और पाटा लगा दीजिए। पाटा लगाने के बाद में खेत हमारा हो गया है तैयार। अब दोस्तों बात आती है वैरायटी की। एडवांटा की जो मुलायम वैरायटी है वो बहुत ही शानदार वैरायटी है और बहुत ही अच्छी हमें फसल देती है। तो आप कोई भी और जो आपके एरिया के अंदर, क्षेत्र के अंदर कोई वैरायटी बढ़िया बूती हो तो आप उस वैरायटी का चयन आप कर सकते हैं। तो वो आप अपने क्यारियों के अंदर बुआई कर सकते हैं। और क्यारियाँ दोस्तों इसके अंदर छोटी छोटी क्यारियाँ बनाना, जिससे कि बरसात का कोई थोड़ा बहुत पानी हो तो उसको पानी को हम निकाल दें। उसके बाद में दोस्तों इसके अंदर जो बीजोपचार है, जो बीज हमने लिया है, कोई भी फंगिसाइड ले लीजिए और उसके फंगिसाइड से उसको पानी का छींटा लगाकर और पूरे जो बीज के अंदर प्लॉटिंग कर दीजिए और उसको छाया के अंदर सुखाने के बाद में फिर उसको अपनी जो क्यारियों के अंदर दोस्तों बुआई कर दीजिए। उसके बाद में फिर इसके अंदर आप पानी दे दीजिए, जिस विधि से भी आप पानी देते हैं। उसके बाद में दोस्तों 30 से 35 दिन के अंदर एक बीच में NPK की मैं बता दूंगा, वो स्प्रे मार दीजिए। इससे फिर आपकी 30 से 35 दिन के अंदर मात्र हमारी जो पालक की फसल है वो मार्केट के अंदर पहुंच जाएगी। और जो ये पालक जो हमारी फसल मार्केट के अंदर पहुंचेगी आपको बहुत ही शानदार दोस्तों, पूरी साल के सबसे महंगे रेट हमें इसी टाइम में मिलते हैं पालक से। तो आप पालक की फसल की बुआई करके बहुत ही शानदार दोस्तों आप मुनाफा कमा सकते हैं। तो इस विधि से आप अपने खेत के अंदर पालक लगाइए और शानदार मुनाफा कमाइए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।